इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है. हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले. अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी शेयोड्रिल सिर्फ एक सयोजन दवा है जिसका इस्तेमाल खांसी के इलाज के लिए किया जाता है यह नाक और श्वासनली में बलगम को पतला करता है जिससे खांसी को बाहर निकालना आसान हो जाता है यह दवा नाक बहना, आँखों से पानी आना, छीक आना, गले में जलन जैसे अलजी के लक्षनों से भी राहत दिलाती है सियोड्रिल सिर्फ भूजन के साथ या उसके बिना खुराक और अवधी में लिया जाता है जैसा कि डॉक्टर ने सलाह दी है आपको दी जाने वाली खुराक आपकी स्थिती पर निर्भर करती है और आप दवा के प्रती कैसी प्रतिक्रिया करते हैं आपको इस दवा को तब तक लेते रहना चाहिए जब तक आपका डॉक्टर सलाह देता है यदि आप बहुत जल्दी इलाज बंद कर देते हैं तो आपके लक्षन वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिती और खराब हो सकती है अपने चिकित्सक को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं क्योंकि कुछ इस दवा से प्रभावित हो सकती है या प्रभावित हो सकती हैं सबसे आम दुश्प्रभाव दस्थ, दाने और मतली हैं इन में से अधिकान शस्थाई हैं और आम तोर पर समय के साथ हल हो जाती हैं अपने चिकित्सक से सीधे संपर्क करें यदि आप इन में से किसी भी दुश्प्रभाव के बारे में चिंतित हैं यह दवा भी नींद का कारण बन सकती है इसलिए जब तक आप यह नहीं जानते कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है तब तक गाड़ी न चलाएं या ऐसा कुछ भी न करें जिसमें मानसिक ध्यान देने की आवश्यक्ता हो इस दवा को लेते समय शराब पीने से बचें क्यूकि इससे नींद खराब हो सकती है कभी भी स्वध दवा का समर्थन न करें या किसी अन्य व्यक्ति को अपनी दवा की सलाहा न दें इस दवा को लेते समय पर्याप्त मात्रा में तरल पदार्थ लेना फायदे मंद होता है इस दवा को लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आप गर्भवती हैं, गर्भावस्था की योजना बना रही हैं या स्तनपान करा रही हैं अगर आपको केड़नी या लीव की कोई बीमारी है तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए ताकि आपका डॉक्टर आपके लिए उप्युक खुरा क्लिक सके विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद